ये साल है 2023 और सबको पता है कि वीडियो एक बहुत इंपॉर्टेंट टाइप का कंटेंट होता है, लेकिन इस बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप के कंटेंट का SEO कैसे करते हैं? टेक्स्ट का SEO कीवर्ड डेंसिटी से कर लेते हैं, इमेज का SEO ऑल्ट टैग से कर लेते हैं, लेकिन वीडियो का क्या? ठन गोपाल, अपने आर्टिकल्स को वीडियो में कन्वर्ट करना आपने सीख लिया है, लेकिन वीडियो अपलोड करके भगवान भरोसे मत छोड़िए, उनका भी SEO जरूरी है। अगर आपकी कोई ऐसी वेबसाइट है जिसमें वीडियोस बहुत ज्यादा यूज किए जाते हैं, वीडियो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, तो आपको और ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। लेकिन अगर आप अपनी वेबसाइट ओन करते हैं और अपनी वेबसाइट पर वीडियोस को यूज ही नहीं कर रहे हैं, तो I mean hello, it's 2023, videos are important bro. Use करो वीडियोस को भी, video SEO को भी और इस चैनल को भी। Subscribe and watch regularly और get outdated. Choice is simple. Hello everyone, I am Amit Tiwari from tiwari.net और आज के वीडियो में हम video SEO को डिस्कस कर रहे हैं। वीडियो के अंदर वीडियो। नाउ वेबसाइट में वीडियो यूज करने के दो तरीके हैं। नंबर एक, वीडियो को YouTube पर अपलोड करके अपनी वेबसाइट पर एम्बेड करना, इस तरह से। और नंबर दो, सीधे वेबसाइट पर ही अपलोड कर देना या फिर YouTube के अलावा किसी और video upload service like Vimeo को यूज करना। हम इस वीडियो में जो भी पॉइंट्स डिस्कस करने जा रहे हैं वो दोनों तरीकों के ऊपर यूज किए जा सकते हैं, अप्लाई होते हैं। जहां पर भी थोड़ा बहुत कुछ अलग करना होगा वहां पर मैं मेंशन करता चलूंगा, राइट। बट जब तक मैं नहीं बोलता हूं तब तक आप उस सेम चीज को दोनों तरीकों पर यूज कर सकते हैं। YouTube के केस में थोड़ी सी चीजें आसान हो जाती हैं because YouTube Google की अपनी सर्विस है, तो वहां पर आप थोड़ा बहुत छूट ले सकते हैं। सो, देखते हैं एक एक पॉइंट्स को। टोटल 10 प्लस 1, 10 प्लस 1 वाला पैकेज है यहाँ पर, 11 पॉइंट्स हैं। ध्यान से देखेंगे पूरा वीडियो समझ में आ जाएगा, मजा भी आएगा। नंबर एक, हर वीडियो का अपना एक सेपरेट पेज होना चाहिए। नाउ ये चीज बड़ी आसान हो जाती है अगर आपने वीडियो को YouTube पर अपलोड किया है, बिकॉज हर वीडियो का अपना एक रिली में पेज होता है। जिस भी वीडियो को पब्लिश किया जाता है उसका अपना एक पेज होता है जिसमें उसका टाइटल होता है, डिस्क्रिप्शन होता है, बाकी टैग्स वगैरह होते हैं, सारी चीजें होती हैं। बट अगर आप वीडियो को अपनी वेबसाइट पर ही होस्ट कर रहे हैं, अपने सर्वर पर ही डालकर उसे किसी प्लेयर के थ्रू अपनी वेबसाइट पर दिखा रहे हैं किसी पेज पर, तो सबसे पहले आपको उस वीडियो का एक स्पेसिफिक डेडिकेटेड पेज बनाना चाहिए और वो पेज पब्लिकली एक्सेसिबल होना चाहिए। यानी कि उस पेज को आपको robots.txt के थ्रू ब्लॉक नहीं करना है और उस पर नो इंडेक्स टैग नहीं लगाने हैं। यहां पर डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। आप किसी भी एक वीडियो को उसके कंटेंट वाले पेज में नॉर्मली आप यूज कर रहे हैं, दैट इज फाइन, बट उस वीडियो का अपना एक स्पेसिफिक खुद का पेज होना चाहिए। जैसे YouTube वाला पेज होता है वैसे ही आपको एक पेज अलग बनाने की जरूरत है जिस पेज का टाइटल होगा वीडियो का टाइटल, उस वीडियो के बारे में थोड़ा बहुत मैचिंग डिस्क्रिप्शन आपको लिखना होगा और उस वीडियो को वहां पर एक प्लेयर में आपको शो करना पड़ेगा। इस पर्टिकुलर डेडिकेटेड वीडियो पेज को आपको robots.txt के थ्रू ब्लॉक नहीं करना है, डिसअलाउ नहीं करना है और इस पर नो इंडेक्स टैग भी नहीं लगा सकते हैं। ये पेज पब्लिकली विजिबल होना चाहिए। नंबर दो पॉइंट है कि अगर आप वीडियो को अपनी वेबसाइट पर ही होस्ट कर रहे हैं, अपने सर्वर पर अपलोड कर रहे हैं, तो जो आप ये वीडियो पेज बना रहे हैं इस वीडियो पेज का मेटा टाइटल वीडियो के टाइटल के जैसा होना चाहिए और आप जो भी डिस्क्रिप्शन, जैसे अगर YouTube पर अपलोड करते हैं, अगर आप जो भी डिस्क्रिप्शन बना रहे हैं वो डिस्क्रिप्शन वीडियो के कंटेंट को मैच करना चाहिए। वीडियो का जो भी कंटेंट है, जो भी आप बोल रहे हैं वीडियो में, या जो भी वीडियो में एक्सप्लेन किया जा रहा है, समझाया जा रहा है, बताया जा रहा है, सिखाया जा रहा है, उसको एक्सप्लेन करने वाला, उसको समराइज करने वाला ब्रीफ डिस्क्रिप्शन आपको इस वीडियो पेज में यूज करना है, जिससे गूगल और गूगल के जो बॉट्स हैं वो बिना पूरे वीडियो को समझे भी उस वीडियो का जिस्ट, उसका जो समरी है वो उस पेज के कंटेंट से निकाल सके। नंबर तीन पॉइंट है embedding से रिलेटेड। अगर आप वीडियो को सेल्फ होस्ट नहीं कर रहे हैं अपनी वेबसाइट पर, बल्कि किसी दूसरी वेबसाइट के थ्रू एम्बेड कर रहे हैं, चाहे वो वेबसाइट YouTube हो या फिर विमियो हो या कोई भी दूसरी एक्स वाई जेड वेबसाइट हो सकती है, अगर वहां से आप वीडियो को अपनी वेबसाइट पर एम्बेड कर रहे हैं तो आपको correct H T M L tags use करने चाहिए, जैसे वीडियो या फिर एम्बेड या फिर आई फ्रेम और या फिर ऑब्जेक्ट। YouTube और विमियो दोनों ही आई फ्रेम टैग्स को यूज करते हैं, आई फ्रेम HTML tags को यूज करते हैं। सो आप जब भी अपने वेबसाइट पर किसी भी वीडियो को एम्बेड कर रहे हैं उसके एम्बेड कोड को देखिए और मेक श्योर कि इन चार में से कोई एक HTML tag जरूर यूज होना चाहिए, which are video, embed, iframe और ऑब्जेक्ट। नंबर फोर है video sitemap. आपको अपने वीडियो पेजेस का एक अलग से sitemap जनरेट करके उसको सर्च कंसोल में सबमिट करना चाहिए। नाउ ऐसे बहुत सारे मार्केट में sitemap क्रिएटर हैं जो नॉर्मल वेब पेजेस और इमेजेस के लिए sitemap जनरेट करते हैं। video sitemap थोड़े कम है, बट अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। कुछ एग्जाम्पल जो sitemap क्रिएटर हैं उनके लिस्ट में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। आप उन्हें यूज करके अपने वीडियो पेजेस का जो डेडिकेटेड वीडियो पेजेस हैं उनका sitemap जनरेट करिए और उन्हें अपने सर्च कंसोल में सबमिट भी करिए। नंबर फाइव, आपको अपने वीडियो को किसी भी एलिमेंट लाइक इमेज या फिर ओवरले या फिर किसी और दूसरे एलिमेंट के साथ में ढकना नहीं है। आपके वीडियोस को प्रोमिनेंटली डिस्प्ले करना जरूरी है। अगर आप अपने वीडियो को किसी भी एलिमेंट से कवर करते हैं तो गूगल बॉट जब भी आपके पेज को विजिट करेगा तो वो भले ही HTML कोड में आपके एम्बेड कोड को या आपके वीडियो के यूआरएल को देख ले, बट वो उसे एक्चुअली में रेंडर नहीं कर पाएगा। सो वो उस वीडियो को कंसीडर नहीं करेगा, इंडेक्स भी नहीं करेगा और आपका पूरा का पूरा जो ये एफर्ट है, मेहनत है, ये बेकार चली जाएगी। सो अपने वीडियोस को एकदम खुला छोड़ दीजिए। नंबर सिक्स, आपको अपने वीडियो पेजेस में और जो भी ऐसे पेज हैं जहां पर भी आप वीडियो को यूज कर रहे हैं वहां पर आपको वीडियो टाइप का स्कीमा डाटा यानी कि स्ट्रक्चर डेटा भी यूज करना चाहिए। नाउ वीडियो टाइप का स्कीमा डेटा कुछ थीम्स या फिर प्लगइन्स है जो ऑटोमेटिकली जनरेट कर सकते हैं, बट अगर आपको उन्हें यूज नहीं करना है तो हम बहुत जल्दी एक फ्री टूल के जरिए वीडियो टाइप का स्कीमा डेटा बना भी सकते हैं। वीडियो टाइप का स्कीमा डेटा बनाने के लिए हम जाएंगे टेक्निकल SEO डॉट कॉम में और इस पूरी प्रोसेस को बहुत जल्दी से देख लेते हैं। यहाँ पर आएंगे हम और स्कीमा जनरेटर पर आएंगे और इसके बाद हम क्लिक करेंगे वीडियो ऑप्शन को। सो, इस वीडियो टाइप के स्कीमा डेटा को बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे अपनी एक वीडियो को जो हमने अभी कुछ दिनों पहले ही पब्लिश किया है। मिड जर्नी के बेसिक यूज़ के ऊपर है, बेसिक टू एडवांस गाइड है। अगर आपको कुछ भी नहीं आता मिड जर्नी में तो भी आप इस वीडियो को फॉलो करके अपने इमेजेस को बहुत हाई क्वालिटी में बहुत ही कस्टमाइज तरीके से बनाना सीख सकते हैं। सो, इस वीडियो का एडवर्टाइजमेंट हो गया है। <laughs> अब हम आते हैं और देखते हैं कि आखिर इस वीडियो टाइप के स्कीमा डेटा को कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें ऐड करना है नाम। आखिर इस वीडियो का नाम क्या है, टाइटल क्या है। यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं इस पूरे टाइटल को
और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। इसके बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन क्या है, हम डिस्क्रिप्शन भी ऐड करेंगे, कॉपी एंड इस पूरे के पूरे डिस्क्रिप्शन को कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पर हमने डिस्क्रिप्शन को पेस्ट कर दिया। इसके बाद है अपलोड डेट, आखिर ये वीडियो कब अपलोड किया गया था। इसके बाद ये कितने मिनट्स का वीडियो है, राइट। यहाँ पर हम इस वीडियो की टोटल लेंथ को देखना चाहते हैं। इस वीडियो की टोटल लेंथ है 16 मिनट 29 सेकेंड्स। तो यहाँ पर मैं ऐड करूँगा 16 मिनट्स एंड then 29 seconds. Okay, इसके बाद हमें थंबनेल का यूआरएल डालना है। नाउ ऑलवेज रिमेंबर कि जब भी आप वीडियो टाइप का schema data बनाने जा रहे हैं तो आपको थंबनेल का यूआरएल ज़रूर ऐड करना है। मिनिमम वन थंबनेल आपको अपने वीडियो के साथ में ऐड करनी है। नाउ आपको इस वीडियो की थंबनेल का यूआरएल निकालना होगा, बट YouTube अपने आप में थंबनेल का यूआरएल नहीं देता है। सो यहाँ पर हम इस वीडियो के यूआरएल को कॉपी कर लेते हैं और इसके बाद हम आएंगे YouTube video thumbnail download. बहुत सारी ऐसी वेबसाइट हैं जो छोटे छोटे सर्विसेज को प्रोवाइड करती हैं, तो हम किसी भी एक लिंक पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर हम ऐड करेंगे अपने वीडियो का यूआरएल और हमें ये थंबनेल यहाँ पर मिल जाएगी। हम इसे यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ से आप कॉपी इमेज एड्रेस नहीं कर पाएंगे बिकॉज ये इमेज यहाँ पर परमानेंटली नहीं रहेगी, ये यहाँ पर सिर्फ ये टेम्परेली दिखाई दे रही है, ये इमेज यहाँ पर हमेशा स्टोर नहीं रहेगी। तो आपको इस इमेज को सेव करना पड़ेगा और सेव करने के बाद आपको इसको अपनी वेबसाइट पर अपलोड करना पड़ेगा और उस अपलोडेड इमेज का यूआरएल आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा इस थंबनेल यूआरएल वाले फील्ड में। तो लेट्स से कि अगर मैं इसे अपलोड करता हूँ अपनी वेबसाइट पर, इसका यूआरएल हो सकता है H T T P S double slash Amit Tiwari dot net slash uploads slash two zero two three slash thumbnail URL dot J P G और यहाँ पर थंबनेल का यूआरएल आ चुका है। अगर आप चाहें तो एक से ज़्यादा थंबनेल की यूआरएल भी ऐड कर सकते हैं, इसके लिए कोई भी लिमिटेशन नहीं है, बट मिनिमम एक थंबनेल का यूआरएल यहाँ पर आपको ऐड करना ही करना है।
नंबर सात, हर वीडियो के साथ में उस वीडियो का थंबनेल आपको फुल एचडी क्वालिटी यानी कि 1920 पिक्सल वाइड और 1080 पिक्सल हाइट में इस इमेज को देना जरूरी है। थंबनेल इमेज होनी चाहिए और ये जो थंबनेल इमेज है इसका भी यूआरएल गूगल बॉट को एक्सेसिबल होना चाहिए, यानी कि ये थंबनेल का जो यूआरएल है जिस भी फोल्डर में उस फोल्डर को robots डॉट टीएक्सटी में डिसअलाउ नहीं करना है और ये जो इमेज है या ये जो फोल्डर है इसको नो इंडेक्स नहीं करना है, वो इंडेक्सिंग के लिए, क्रॉलिंग के लिए कंप्लीटली ओपन होना चाहिए। अगर आप हर वीडियो के साथ में थंबनेल प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं तो गूगल ऐसे वीडियो को इंडेक्स नहीं करेगा और आपकी जो ऑडियंस है वो आपके वीडियो को डिस्कवर नहीं कर पाएगी। उस वीडियो को यूज करने का आपको SEO पॉइंट ऑफ व्यू से कोई फायदा नहीं मिलेगा। इसके अलावा वीडियो टाइप का जो schema data है वो बिना थंबनेल के एक्चुअली में वैलिड ही नहीं होता है, वहां पर वो फेल हो जाएगा। इसीलिए हर वीडियो के साथ में फुल एचडी क्वालिटी की जो वीडियो थंबनेल है वो से होना जरूरी है। यहाँ पर आप एक चीज नोटिस कर सकते हैं कि जब भी आप YouTube के लिए कोई वीडियो बनाकर अपलोड करते हैं तो आपको थंबनेल यूज करनी होती है। So most of the time most of the websites actually में YouTube के जरिए ही वीडियो को एम्बेड करती हैं, तो आप YouTube वाली थंबनेल को यहाँ पर यूज कर सकते हैं। बहुत सारे schema data plugins आपके YouTube वीडियो की थंबनेल को ऑटोमेटिकली डाउनलोड करके उसे यूज कर लेते हैं आपकी वेबसाइट पर स्टोर करने के बाद। बट अगर आप technical S E O dot com के टूल को यूज कर रहे हैं schema data जनरेट करने के लिए तो वहां पर ऐसी फैसिलिटी नहीं मिलेगी। आपको अपनी थंबनेल को डाउनलोड करना पड़ेगा खुद से या फिर ऐसे ही प्रोवाइड करना पड़ेगा, अपनी वेबसाइट पर अपलोड करना पड़ेगा और फिर उसके यूआरएल को देना पड़ेगा। But make sure that you have a video thumbnail there to show. Number eight है रिस्पॉन्सिवनेस। चाहे आप अपने वीडियो को एम्बेड करें या फिर वेबसाइट पर सेल्फ होस्ट करें, जो आपका वीडियो प्लेयर है उसकी हाइट और विड्थ फिक्स नहीं होनी चाहिए, रिस्पॉन्सिव होनी चाहिए, जिससे वीडियो डिवाइस की व्यू पोर्ट से इस तरह से बाहर ना जाए। पूरा का पूरा वीडियो आपकी वेबसाइट पर दिखाई देना चाहिए, व्यू पोर्ट के, डिवाइस की व्यू पोर्ट के अंदर दिखाई देना चाहिए। अगर वीडियो बाहर जाता है तो आपको गूगल सर्च कंसोल में इस तरह से एरर दिखाई दे सकती है। एंड गूगल सर्च कंसोल के एरर से याद आया नंबर नाइन पॉइंट जो है गूगल सर्च कंसोल पर जाना और वहां पर दो रिपोर्ट्स को चेक करना। नंबर एक वीडियो इंडेक्सिंग रिपोर्ट और नंबर दो वीडियो एनहांसमेंट रिपोर्ट। इन दोनों रिपोर्ट्स में आपको बहुत सारे इश्यूज मिल सकते हैं जिनसे आपको अपने वीडियो पेजेस को ट्रबल शूट करने का मौका मिलेगा। इन रिपोर्ट्स को कैसे देखना है, कैसे स्टडी करना है और कैसे इनके बेस पर एक्शन लेना है, ये हमने इस वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। आप इस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। इसका लिंक आपको टॉप राइट कॉर्नर में भी दिखाई दे रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में भी कहीं पड़ा होगा, ढूंढ लीजिए, आप लोग SEO हैं। Number ten, video schema data में आपको की मोमेंट्स को seek to action target URL के जरिए स्पेसिफाई करना है, जिससे गूगल आपके वीडियो के अंदर के जो की मोमेंट्स हैं, जो स्पेशल मोमेंट है, जिनको आप किसी भी सर्च कर रहे यूजर को दिखाना चाहते हैं, उसको भी एक्चुअली में एक्सप्लोर कर सके। अगर आपका वीडियो YouTube पर होस्टेड है तो इन की मोमेंट्स को ऐड करने के लिए आपको सिर्फ चैप्टर्स को अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपका वीडियो सेल्फ होस्टेड है तो आप seek to action target URL के जरिए, schema data के जरिए अपने वीडियो में की मोमेंट्स को इनेबल कर सकते हैं, दे सकते हैं। बट इसे दिखाना या ना दिखाना गूगल की मर्जी है। सो यहाँ पर इन सारे पॉइंट से आप समझ सकते हैं कि एक्चुअली में वीडियो को YouTube पर होस्ट करना एक ज्यादा समझदारी वाला डिसीजन है। बट फिर भी बहुत सारी वेबसाइट बहुत सारे रीजन की वजह से वीडियोस को अपने ही सर्वर्स पर होस्ट करना चाहते हैं।
सो, अगर आपका वीडियो आपकी वेबसाइट पर आपके सर्वर पर ही होस्ट किया गया है और आप उसे अपनी वेबसाइट पर यूज़ कर रहे हैं तो आपको यूज़ करना होगा कंटेंट यूआरएल नाम का फील्ड अपने इस पेज के schema data में। यहाँ पर कंटेंट यूआरएल क्या होगा? कंटेंट यूआरएल होगा आपकी अपनी वेबसाइट पर जो वीडियो फाइल है उसका स्टैटिक यूआरएल। इस यूआरएल को हम एंटर करेंगे। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से आपकी वेबसाइट का जो डोमेन है वो है example dot com. So content URL हो जाएगा H T T P S example dot com slash sample slash video dash file dot M P four. जो आपके वीडियो का स्टैटिक यूआरएल है, एम पी फोर फाइल का, ये जिस भी फॉर्मेट में आप वीडियो को अपलोड कर रहे हैं उस फाइल का यूआरएल यहाँ पर आप एंटर कर सकते हैं इस schema डेटा में। अगर आपका वीडियो YouTube के अलावा किसी और दूसरी वेबसाइट पर होस्टेड है और वहाँ से आप अपनी वेबसाइट पर एम्बेड कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल विमियो, तो आपको यूज़ करना होगा एम्बेड यूआरएल, बिकॉज आपके पास कंटेंट यूआरएल नहीं होगा। ये एम्बेड यूआरएल क्या होगा, हम एग्जाम्पल के लिए जाते हैं एक सैम्पल वीडियो पर, विमियो पर ये वीडियो होस्टेड है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एम्बेड कोड के अंदर आपको इस वीडियो का जो एम्बेड यूआरएल है वो दिखाई दे रहा है, vimeo डॉट कॉम स्लैश ये। आप यहाँ पे इसको कॉपी कर लेंगे सिर्फ इतने पार्ट को और इसके बाद आपको यहाँ पर इसे पेस्ट कर देना है। इस तरह से आपका एम्बेड यूआरएल कंप्लीट हो गया है।
और ऐसी ही वीडियो को सेल्फ होस्ट करने वाली वेबसाइट्स के लिए हमारा लास्ट स्पेशल इलेवेंथ पॉइंट है कि अगर आपकी वेबसाइट पर वीडियो को सेल्फ होस्ट किया जा रहा है, आपके सर्वर पर ही वीडियोस हैं, तो जो आपकी वीडियो फाइल का एक स्टैटिक यूआरएल है वो आपको गूगल बॉट को प्रोवाइड करना पड़ेगा और इस यूआरएल को आपको video schema डेटा में भी ऐड करना पड़ेगा। सेल्फ होस्टेड वेबसाइट में जो schema डेटा है वहां पर आपको कंटेंट यूआरएल में ये स्टैटिक यूआरएल देना पड़ेगा अपनी वीडियो फाइल का। और अगर आप अपने वीडियो को सेल्फ होस्ट नहीं कर रहे हैं बट YouTube के अलावा किसी और वेबसाइट पर प्रोवाइड कर रहे हैं तो आपको एम्बेड यूआरएल फील्ड में उस एम्बेड यूआरएल को प्रोवाइड करना पड़ेगा जो YouTube के अलावा किसी दूसरी वेबसाइट पर होस्ट कर रहे हैं।
Seek to action target URL बताता है कि आपके वीडियो में कौन सा वो इंपॉर्टेंट पार्ट है जहां पर गूगल बॉट को ज़्यादा फोकस करना चाहिए और उस पार्ट की अपनी क्या इंपॉर्टेंस है। So seek to action target URL को यूज़ करने के लिए आपको अपने वीडियो प्लेयर के उसी खास सेकंड के यूआरएल को कैच करना होगा। नाउ इसकी एग्जैक्ट सेटिंग आपके वेबसाइट पर जो भी वीडियो प्लेयर यूज़ किया जा रहा है उसकी सेटिंग्स पर डिपेंड करेगा। मैं इस प्रोसेस को आपको एक YouTube वीडियो के कॉन्टेक्स्ट में दिखा सकता हूँ। यहाँ पर हम एक YouTube वीडियो पर जाते हैं और अगर मैं यहाँ पर इस शेयर बटन पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि इस वीडियो को अपना यूआरएल क्या है। ये अपने आप में seek to action target URL नहीं होता है, बट लेट्स से कि अगर मैं चाहता हूं कि डायरेक्टली इसका जो है फोर्थ सेकंड पर या जहां पर भी ये वीडियो अभी राइट नाउ चल रहा है, लेट्स से मैं इसे थोड़ा सा आगे स्क्रॉल कर लेता हूं खुद से, 34 मिनट 26 सेकंड्स पर जो भी सीन है इसे मैं डायरेक्टली यूजर्स को दिखाना चाहता हूं। तो मैं यहाँ पर शेयर बटन पर क्लिक करता हूं और यहाँ पर अभी मुझे स्टार्ट एट 34:26 का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो ये यूआरएल है इसमें टाइम फ्रेम की इंफॉर्मेशन आ गई है। तो यहाँ पर मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और इसके बाद schema डेटा में seek to action target URL पर जाकर इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर अब पता लग गया है कि seek to action target URL actually में क्या है, ये है, राइट। इस पर्टिकुलर इस टाइम फ्रेम पर जो यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं कि सेकंड्स कितने हो गए, 2066। सो अगर 2066 सेकंड पर अगर गूगल बॉट जाता है तो वहां पर कोई एक ऐसा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको यूजर को आप दिखाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरह से इस यूआरएल को पेस्ट कर सकते हैं। इसी तरह से आपको सिंपली आपकी वेबसाइट पर जो भी वीडियो एम्बेड किया गया उसके किसी एक खास इंपॉर्टेंट सेकंड या एक खास इंपॉर्टेंट टाइम फ्रेम का यूआरएल आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। अगर आप एक ही वीडियो में एक से ज़्यादा इस तरह के मोमेंट्स को ऐड करना चाहते हैं तो आपको अपनी वेबसाइट के schema डेटा में इस पार्ट को कॉपी करके और दोबारा से पेस्ट करना पड़ेगा ताकि आप इसे यूज़ कर सकें। इन सारी निटी ग्रिटी टेक्निकल डिटेल्स का ध्यान हमेशा वेबसाइट के जो डेवलपर होते हैं वो रख लेते हैं, बट अगर आपके पास वेबसाइट पर डेवलपर या एक बड़ी डेव टीम रखने का बजट नहीं है तो आप नॉर्मली YouTube पर वीडियो को अपलोड करके उसे एम्बेड कर सकते हैं। अगर प्राइवेसी कंसर्न है तो आप वीडियो को अनलिस्ट कर सकते हैं एंड इससे आपकी जो बहुत सारे हेडेक्स हैं वो बच जाएंगे और वीडियो को YouTube पर अपलोड करके उसे यूज़ करना video SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ईजी हो जाता है।
सो ये थे वो 11 पॉइंट, 10 प्लस 1, 11 पॉइंट्स जिनको यूज करके आप अपने वीडियोस को गूगल के लिए ज़्यादा फ्रेंडली बना सकते हैं और गूगल ऐसे वीडियोस को जल्दी इंडेक्स करके अपने सर्च रिजल्ट्स में अच्छी तरह से दिखा सकता है। सो ये था एक गाइड video SEO के ऊपर। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और ट्रिक या फिर टिप के साथ। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from tiwari dot net. Take care.